हेलो बच्चों, welcome to just Padhle. स्वागत है आप सबका Just Padhle की इस सुपर स्पेशल लेक्चर में। मैं हूं अनुष्या, आपकी सोशल साइंस टीचर। एंड कैसे हैं मेरे सारे स्टूडेंट्स? I hope आप सब ठीक हो एंड I also hope कि सारे बच्चे सुपर रेडी हैं आज के इस लेक्चर के लिए। So I believe this was one of the most awaited chapters. मैं काफी टाइम से देख रही थी, आप लोग कह रहे थे कि मैम हिस्ट्री में please Nazism and The Rise of Hitler करा दो, तो आज लेके आ गए हैं हम वो चैप्टर एंड बहुत ही इंटरेस्टिंग, सुपर इंटरेस्टिंग चैप्टर है ये। इनफैक्ट क्लास नाइन्थ के हिस्ट्री में मेरा ये फेवरेट चैप्टर है, तो हम इसे बहुत ही फन तरीके से आज के क्लास में कवर करने वाले हैं। तो सारे बच्चे जल्दी जल्दी ज्वाइन कर लो क्लास को। हाँ, सौम्या, अलीशा और हमारे ऐप पर भी शारियन, शिवम, सबको गुड इवनिंग, सबको हाय, सबको हेलो। चलो तो स्टार्ट करते हैं हम अपना लेक्चर। आगे बढ़ने से पहले मैं आप बच्चों को बता दूं, हमारे इस चैनल को SUBSCRIBE कर लो। हमारा टारगेट है कि हमें 130K तक पहुंचना है। सो, जितने भी बच्चे हैं यहाँ पे जल्दी से हमारे इस चैनल को SUBSCRIBE कर दो and don't forget to press the bell icon. Bell icon को भी प्रेस कर देना ताकि आप बच्चों को नोटिफिकेशन मिलती रहे जब भी हम आप बच्चों के लिए ऐसे ही स्पेशल और अमेजिंग लेक्चर्स लेके आए। साथ ही साथ आपको पता ही है हम लोगों ने Triumph Batch स्टार्ट करा है सिर्फ आप बच्चों के लिए। सो क्लास नाइन्थ के बच्चों के एग्जाम्स आने वाले हैं, सो हमने सोचा वन गो में आपका पूरा सिलेबस One Shot Revisions के थ्रू कवर कर देते हैं। सो इस Triumph Batch में हम लोग यही कर रहे हैं। फिलहाल तो आप बच्चों को ये वीडियो यूट्यूब पर दिख रही है, पर आप साथ ही साथ हमारे डाउटनट के ऐप पर भी इस वीडियो को देख सकते हो। एंड डाउटनट के ऐप पर देखने के अपने अलग ही फायदे हैं। आप लोग अगर ऐप पर देखोगे इन क्लासेस को तो हम आपको Practice Questions देंगे होमवर्क के तौर पर। साथ ही साथ आप बच्चों को लेक्चर slides भी मिल जाएंगे, ठीक है, लेक्चर slides इजीली मिल जाएंगे। चैप्टर का एक छोटा सा टेस्ट भी होगा ताकि आप बच्चों को भी आइडिया लग जाए कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है। एंड Ad-free experience, ठीक है, यहाँ पे थोड़ा यूट्यूब पे एड वैड का सिस्टम रहता है ना, हमारे ऐप पर आपको किसी एड की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। सो, आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिख रहा होगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करो। अगर डाउटनट ऐप नहीं है तो उसे डाउनलोड करो और फिर से आओ और इस लिंक के ऊपर क्लिक करो डायरेक्टली आपके ऐप पर, ठीक है। हमारा Triumph Batch का सीरीज स्टार्ट हो जाएगा, आप वहां पर भी हमारे इस क्लासेस को बहुत ही आराम से देख सकते हो। ओके, चलो तो काफी सारे बच्चों ने ज्वाइन कर लिया है।
बढ़ते हैं आगे, स्टार्ट करते हैं हम अपना लेक्चर। उससे पहले अगर यहाँ पे कोई न्यू स्टूडेंट है, अगर आप मुझे नहीं जानते तो मैं अनुष्या मैम हूँ एंड सोशल साइंस का ये चैप्टर आप लोग मेरे साथ कवर करने वाले हो। चलो सो, देखो हम लोग जर्मनी की बहुत ज्यादा बात करने वाले हैं इस चैप्टर में ऑब्वियसली। सो हमें थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए जर्मनी कहाँ पर है, ठीक है। सो ये यूरोप का मैप है, ओके। सो यहाँ पे अपना जर्मनी है, जर्मनी के पास में ही यहाँ बगल में फ्रांस, पोलैंड और ऑस्ट्रिया को भी देख लो साथ में, ये रहा ऑस्ट्रिया और यहाँ पे रशिया, ठीक है। जस्ट आइडिया रखो कि यहाँ पे ये कंट्रीज हैं, क्योंकि इन कुछ कंट्रीज के बारे में हम लोग काफी सारा डिस्कशन करने वाले हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि ये कंट्रीज कहाँ पर हैं। स्टार्ट करते हैं हम अपना लेक्चर और हम इस लेक्चर को स्टार्ट करेंगे कहानी के साथ, ठीक है। सो ये कहानी असली कहानी है, ठीक है। सो 1945 की कहानी है और एक छोटे से बच्चे के बारे में आपको बताया जा रहा है। बच्चे का नाम है हेलमत। सो हेलमत एक बार अपने मम्मी पापा को बात करते हुए सुन लेता है, ठीक है। मम्मी पापा बात कर रहे होते हैं, हेलमत छुप छुप के सुन रहा होता है, छोटा सा बच्चा होता है। सो मम्मी पापा बात कर रहे होते हैं और पापा कहते हैं, उनके फादर कहते हैं कि अब मेरे पास और कोई रास्ता नहीं है, या तो मुझे अपने आप को मार देना होगा या मुझे अपने पूरे फैमिली को मार देना होगा। सो बेसिकली हेलमत के फादर कह रहे हैं कि या तो मुझे सुसाइड करना होगा या फिर पूरे फैमिली को मारना होगा, ठीक है। क्योंकि अब हम लोग हार गए हैं वॉर में, तो एलाइज हमारे साथ वही करेंगे जो हम लोगों ने जूस के साथ किया था। ये हेलमत के फादर बोल रहे होते हैं और हेलमत छोटा सा बच्चा होता है, वो बेचारा ये सब सुन लेता है, ठीक है। उसे ज्यादा समझ नहीं आता, ठीक है। पर अगले दिन क्या होता है, उसके जो मम्मी पापा है, हेलमत के जो मम्मी पापा हैं, वो हेलमत को ऐसे ही बाहर लेके जाते हैं पिकनिक के लिए, थोड़ा इधर उधर घुमाते हैं, थोड़ा क्वालिटी टाइम स्पेंड करते हैं और फिर वापस घर आ जाते हैं। जब वापस घर आते हैं तो हेलमत के फादर क्या करते हैं, अपने आप को शूट कर लेते हैं, ठीक है, मतलब अपने आप को मार देते हैं, सुसाइड कमिट कर लेते हैं। और हेलमत बहुत ही छोटा बच्चा होता है उस टाइम पे, वो इन सारे इंसिडेंट्स को देख के बहुत ज्यादा डर जाता है। अचानक से वो सोचता है कि हाँ पापा बात भी कर रहे थे कि अपने आप को मार देते हैं, फैमिली को भी मार देते हैं, तो मतलब कुछ तो चल रहा है। हेलमत बेचारा इतना डर जाता है कि वो काफी टाइम तक खाना नहीं खाता घर पे अच्छे से। उसको ये डर रहता है कि मम्मी ने शायद खाने में जहर मिला दिया, ठीक है। काफी टाइम तक वो बेचारा खाना भी नहीं खा पाता। सो ये हेलमत की कहानी है, पर उस टाइम पे जर्मनी में काफी सारे फैमिलीज में ये चीज हो रही थी। क्यों हो रही थी? वैसे तो थोड़ा सा सस्पेंस है इसमें, जब हम आगे जाएंगे तो आपको पता चल जाएगा क्यों हो रही थी, पर मैं सस्पेंस तोड़ रही हूँ, ठीक है। क्यों हो रहा था ये? क्योंकि हेलमत जो थे, हेलमत के जो फादर थे वो नाजी पार्टी में काम करते थे, हिटलर के अंडर काम करते थे।
और हिटलर की हार हो जाती है सेकेंड वर्ल्ड वॉर में। तो वॉर के नाम पे हिटलर जो है बहुत सारे क्राइम्स कमिट करते हैं। जैसे ही उनकी हार होती है, हिटलर और हिटलर के सपोर्टर्स को लगता है कि अब बाकी सारे लोग हमें पकड़ के टॉर्चर करने आएंगे, इससे पहले कि वो हमें पकड़ के टॉर्चर करें हम लोग सुसाइड कर लेते हैं। तो ऐसे ही हेलमत के फादर और, और भी उस टाइम पे बहुत सारे नाजी पार्टी के लोग और साथ ही साथ हिटलर भी खुद सुसाइड कमिट कर लेते हैं। ठीक है, ये कहानी क्लियर है सारे बच्चों को? क्लियर है तो जल्दी जल्दी थम्स अप डाल दो कमेंट सेक्शन में। हाँ, तो हमने इस कहानी में सुना ना कि हेलमत कह रहे हैं कि एलाइज हमारे साथ वो करेंगे जो हमने जूस के साथ करा। तो क्या मतलब है एलाइज का? मैं आपको थोड़ा आइडिया देती हूं कि वर्ल्ड वॉर में क्या चल रहा था। वर्ल्ड वॉर में दो टीम्स आपस में लड़ रही थी। आप ऐसे समझो कुछ कुछ कंट्रीज ने साथ में मिलकर टीम बना लिया और वो टीम्स आपस में लड़ रही हैं। एक टीम को हम कहते हैं एलाइज, एलाइड पावर कहा जाता है। इसमें मेनली रशिया, फ्रांस, यूएसए और यूके थे। ठीक है, दूसरे टीम को हम कहते हैं एक्सिस पावर या फिर एक्सिस कहा जाता है। इसमें मेनली जर्मनी, जापान और इटली, ये तीन कंट्रीज साथ में मिलकर लड़ रहे थे। और क्या होता है वॉर में? वॉर में यहाँ पे एक छोटा सा विनर बनाया ना मैंने, इसका मतलब वॉर में क्या होता है कि ये सारी कंट्रीज जीत जाती हैं वॉर में। ओके, हाँ ठीक है, तो ये सारी कंट्रीज वॉर में जीत जाती हैं। ठीक है, अब नेक्स्ट क्या होता है, जैसे ही वॉर फिनिश होता है, जैसे ही सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म होता है, एक ऑर्गेनाइजेशन बनाया जाता है। ठीक है, इस ऑर्गेनाइजेशन का नाम होता है इंटरनेशनल मिलिट्री ट्राइब्यूनल। ठीक है, न्यूरमबर्ग में इस ऑर्गेनाइजेशन को बनाया जाता है और इस ऑर्गेनाइजेशन से कहते हैं कि आप लोग क्या करो, हिटलर ने और नाजी पार्टी ने वॉर के नाम पर जो भी क्राइम्स करे हैं वो सब चेक करो एंड ऑन that basis इन लोगों को कुछ ना कुछ पनिशमेंट दो। ठीक है, तो पनिशमेंट देने के लिए इंटरनेशनल मिलिट्री ट्राइब्यूनल को बना दिया जाता है। ठीक है, पर इंटरनेशनल मिलिट्री ट्राइब्यूनल के लोग ना बहुत ही हल्का पनिशमेंट देते हैं। ठीक है, कुछ 10-11 लोगों को बोलते हैं कि इन लोगों को हम लोग डेथ सेंटेंस दे देते हैं, बाकी लोगों को जेल में डाल दो। तो बहुत ही हल्का पनिशमेंट देते हैं। इसका पता है कारण क्या होता है? वैसे अगेन जब हम आगे बढ़ेंगे तो ये सस्पेंस क्लियर हो जाएगा, मैं आपको थोड़ा बहुत बता देती हूँ। इसका कारण ये था कि वर्ल्ड वॉर वन में भी जर्मनी की हार हुई थी। वन में भी जर्मनी के लोग हारे थे, वर्ल्ड वॉर टू में भी जर्मनी के लोग हारे थे। ठीक है, पर वर्ल्ड वॉर वन में जब जर्मनी की हार होती है, सारी कंट्रीज मिलकर जर्मनी को बहुत परेशान कर डालते हैं एंड समवॉट उसी रीजन की वजह से वर्ल्ड वॉर टू स्टार्ट होता है। जर्मनी के लोग रिवेंज के चक्कर में थोड़ा वर्ल्ड वॉर टू स्टार्ट कर देते हैं। तो इस बार जब वर्ल्ड वॉर टू में फिर से हार होती है जर्मनी की, तो ये लोग सोचते हैं कि नहीं, अब जर्मनी से पंगा नहीं लेना है, अब इनको थोड़ा ठीक ठाक पनिशमेंट देके छोड़ देते हैं। तो जर्मनी ने उस टाइम पे पता है क्या क्या क्राइम्स करे थे, जर्मनी के क्राइम्स को देख लेते हैं। तो इन्होंने कुछ सिक्स मिलियन जूस को मार दिया था, ठीक है, 2 लाख जिप्सीज को मारा, 1 मिलियन पोलिश सिविलियंस मतलब पोलैंड के लोगों को मार दिया, ठीक है। ऐसे जर्मन्स, कुछ 70,000 ऐसे जर्मन्स जो कि मेंटली या फिर फिजिकली फिट नहीं थे, उनको भी टॉर्चर करके मार दिया जाता है। ओके, सो इतने सारे क्राइम्स जर्मनी के लोगों ने उस दौरान करे थे, ठीक है। यहां तक तो क्लियर है सारे बच्चों को? चलो बहुत ही बढ़िया, हाँ सबने थम्स अप डाल दिया, बहुत ही बढ़िया। आगे बढ़ते हैं, अब हम समझते हैं बर्थ ऑफ वेमार रिपब्लिक के बारे में, ठीक है। वेमार रिपब्लिक क्या है ये हम समझते हैं। तो स्टार्टिंग स्टार्टिंग में तो क्या था, हर एक कंट्री में ऐसा ही था, जर्मनी में भी ऐसा था कि वहां पे राजा हुआ करते थे। वॉर के बाद क्या होता है, राजा को हटा दिया जाता है और वहां पे जो नेक्स्ट ग्रुप जो कि पावर में आती है उसका नाम होता है वेमार रिपब्लिक, ठीक है। वॉर के बाद राजा रानी को हटा देते हैं ये लोग और जो नेक्स्ट आप मान लो ग्रुप या ऑर्गेनाइजेशन जो वहां पावर में आती है उनका नाम होता है वेमार रिपब्लिक। तो स्टार्टिंग स्टार्टिंग में तो जर्मनी के लोग बहुत ही जोश में ज्वाइन करते हैं कि हाँ वॉर करेंगे, जीतेंगे, मजा आएगा, पर धीरे धीरे जैसे ही वॉर बढ़ने लगता है हम देखते हैं कि वेमार रिपब्लिक जो है वो फॉर्म हो जाती है और जर्मनी का जो जोश है वो धीरे धीरे कम होने लग जाता है, ठीक है। तो नॉर्मली क्या होता है, नॉर्मली जहां पर भी, जैसे अगर आप फ्रांस का एग्जाम्पल लो, किसी भी कंट्री का एग्जाम्पल लो, जब भी राजा को हटा के कोई डेमोक्रेटिक ऑर्गेनाइजेशन बनती है तो लोगों को बढ़िया लगता है ना कि राजा हट गए, अब हम डेमोक्रेसी की तरफ बढ़ रहे हैं। जर्मनी में ऐसा नहीं था। जर्मनी में राजा को हटाने के बाद वेमार रिपब्लिक को बनाया तो गया, पर लोग वेमार रिपब्लिक से नफरत करते थे। और इसका पता है कारण क्या था? काफी सारे रीजंस थे। एक मेन रीजन ये था कि वॉर में जब हार होती है जर्मनी की, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में, ओके, तो जर्मनी से एक ट्रीटी साइन कराई जाती है, ठीक है। ट्रीटी मतलब एक एग्रीमेंट सॉर्ट ऑफ। ट्रीटी का नाम था ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स और इस ट्रीटी में जर्मनी को बहुत ह्यूमिलिएट किया जाता है, इंटरनेशनल लेवल में बहुत बेइज्जती करी जाती है जर्मनी की, ठीक है। और जर्मनी के लोगों को बिल्कुल पसंद नहीं आता ये, और जर्मनी के सारे लोग वेमार रिपब्लिक के ऊपर इल्जाम डालते हैं कि जब वेमार रिपब्लिक को पता था ये ट्रीटी इतनी बेकार है तो वो जाके इस ट्रीटी को मान के क्यों आ गए, साइन करके क्यों आ गए इस ट्रीटी में। तो इस वजह से लोग वेमार रिपब्लिक से नफरत करते थे। अब ऐसा था क्या इस ट्रीटी में कि लोगों को नफरत थी इस ट्रीटी से? तो जर्मनी से बेसिकली सारे हक छीन लिए जाते हैं इस ट्रीटी में, ठीक है। जर्मनी से सारे कॉलोनीज, बहुत सारे कॉलोनीज को छीन लिया जाता है, 13% टेरिटरीज को छीन लिया जाता है, 75% आयरन, 26% कोल, ये सब छीन के France, Poland, Denmark and Lithuania में बांट दिया जाता है।
ठीक है। तो इसी के साथ साथ जर्मनी से कहा जाता है कि तुम अपने आप को डीमिलिटराइज करो, जहां पर भी तुमने मिलिट्री को लगाया है मिलिट्री को हटा दो, ठीक है। मतलब बेसिकली जर्मनी को बहुत ज्यादा वीक बनाया जा रहा है, ठीक है। साथ ही साथ देखो, वॉर तो सारे कंट्रीज ने साथ में मिलके करा था, है ना, पर जैसे ही वॉर खत्म होता है ये सारे कंट्रीज मिलके बोलते हैं कि जर्मनी की हार हो गई, तो वॉर में जो भी खर्चा हुआ वो सारा खर्चा जर्मनी के ऊपर डाल देते हैं। जर्मनी से कहेंगे कि तुम संभाल लो इस खर्चे को, ठीक है। तो जर्मनी के लोग बहुत परेशान हो जाते हैं कि क्या हुआ, वॉर ही तो हारे हैं, इतना ज्यादा इंटरनेशनल लेवल में हमें ह्यूमिलिएट करने की क्या जरूरत थी, ठीक है। सो ये एक डायग्राम है जिसके थ्रू आपको आइडिया लग सकता है उस टाइम पे जर्मनी की क्या सिचुएशन थी। ये जो पर्पल एरिया है, ठीक है, ये उस टाइम का जर्मनी था, ठीक है। ये जहां पे ऐसे स्ट्राइप्स बने हैं, राइनलैंड जैसा एरिया, इस एरिया से जर्मनी को कहा गया कि डीमिलिटराइज कर दो, ठीक है। और ये ये वाले जो भी एरियाज है ना, इसको जर्मनी से छीन लिया गया था। तो इसको देख के हमें थोड़ा सा ये भी जो एरिया है, ठीक है, ये जर्मनी से छीन लिया जाता है, इसे देख के हमें थोड़ा आइडिया लगता है कि जर्मनी को उस दौरान कितना ज्यादा परेशान किया गया था, ठीक है। सिक्स बिलियन का कंपनसेशन मांगते हैं, सिक्स बिलियन पाउंड्स का कंपनसेशन जर्मनी से ले लिया जाता है, ठीक है। तो ये सारी इन सारी चीजों की वजह से लोग वेमार रिपब्लिक से नफरत करने लग जाते हैं, ठीक है। अक्सर वेमार रिपब्लिक के लोगों को, ठीक है, सपोर्टर्स को नवंबर क्रिमिनल्स तक कहा जाता था, ठीक है, क्योंकि लोग मानते थे कि नवंबर में वेमार रिपब्लिक ने एक क्राइम करा है, ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स को होने दिया, तो लोग उनका मजाक उड़ाने के लिए उनको नवंबर क्रिमिनल्स कहते थे। चलो, तो अगर यहां तक क्लियर है सारे बच्चे जल्दी जल्दी बोल दो हाँ मैम क्लियर है, जल्दी जल्दी थम्स अप डाल दो, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। इफेक्ट ऑफ वॉर हमें कवर करना है फिर, ठीक है। हाँ जल्दी जल्दी बोल दो हाँ मैम क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है, जल्दी जल्दी थम्स अप डाल दो, फिर हम आगे बढ़ते हैं। केशव ने कहा मैम पानी पी लो। चलो ठीक है, भव्या, याशी, सबने थम्स अप डाल दिया, तो ऐसे में हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा द इफेक्ट ऑफ वॉर, ठीक है। तो इस टॉपिक में हम लोग समझेंगे कि वॉर की वजह से क्या-क्या इफेक्ट्स हैं, है ना, वॉर की वजह से क्या-क्या दिक्कतें स्टार्ट होती हैं, इस चीज को हम जर्मनी के कंटेक्स्ट से समझेंगे, ठीक है। सो नवंबर क्रिमिनल्स हम लोग समझ चुके हैं कि वेमार रिपब्लिक को इस दौरान नवंबर क्रिमिनल्स कहना स्टार्ट कर देते हैं। और वॉर के दौरान क्या होता है, ट्रेंच लाइफ को, ठीक है, बहुत बड़ा चढ़ा के लोग कहना स्टार्ट कर देते हैं, ट्रेंच लाइफ को ग्लोरीफाई करना स्टार्ट कर देते हैं। अब होता क्या है ये ट्रेंच लाइफ, ट्रेंच लाइफ मतलब बेसिकली वॉर के टाइम पर सोल्जर्स को बहुत ज्यादा सपोर्ट किया जाता था। ऐसा कहा जाता था कि लाइफ हो तो सोल्जर जैसी वरना ना हो, लाइफ हो तो ट्रेंच लाइफ हो। और होता क्या है ट्रेंच लाइफ, कुछ नहीं होता, ट्रेंच एक स्ट्रैटेजी होती है जिसके थ्रू लोग मिलिट्री में लड़ाई करते हैं।
तो ट्रेंच में क्या करते हैं, हम लोग जमीन खोद लेते हैं, ठीक है, जो हिस्सा खोद लिया उस हिस्से में जाके छुप जाते हैं, जैसे ये इंसान यहाँ पे खड़ा है। हम फिर अपने गन को यहाँ पे रखते हैं, नीचे छुपे हुए रहते हैं और गन से सामने एनिमी की तरफ फायरिंग करते हैं। हमने सामने वायर भी लगा दिया ताकि अचानक से एनिमी कूद के हमारे इस एरिया में ना आ जाए। तो इसे ट्रेंच कहा जाता है। तो उस दौरान ट्रेंच लाइफ को ग्लोरीफाई किया जाता था कि लाइफ हो तो सोल्जर जैसी, वरना ना हो। और इसका कारण भी था, कारण क्या था, वॉर चल रहा था, जर्मनी को सोल्जर्स की जरूरत थी, इसीलिए ट्रेंच लाइफ को बहुत ज्यादा ग्लोरीफाई किया जाता था। पर असलियत ये थी, ठीक है, ग्लोरीफाई तो करते थे कि लाइफ हो तो सोल्जर जैसी, पर असलियत ये थी कि बेचारे सोल्जर्स वॉर में बहुत ज्यादा स्ट्रगल करते थे, बहुत ज्यादा परेशान थे, ठीक है। नेक्स्ट, इसी दौरान क्या होता है, पॉलिटिकल रेडिकलिज्म और इकोनॉमिक क्राइसिस स्टार्ट होने लगता है जर्मनी में, ठीक है। पॉलिटिकल रेडिकलिज्म का मतलब है पॉलिटिक्स बदलने लगती है जर्मनी में, और इकोनॉमिक क्राइसिस का क्या मतलब है कि पैसों के टर्म्स में प्रॉब्लम आने लग जाती है जर्मनी में। अब पॉलिटिकल रेडिकलिज्म से शुरुआत करते हैं। उस टाइम पे वेमार रिपब्लिक थी, है ना। सो वेमार रिपब्लिक के ऑपोजिशन में, ठीक है, वेमार रिपब्लिक के साथ साथ एक दूसरी बॉडी जर्मनी में आ जाती है और वो लोग पावर के लिए लड़ने लगते हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, स्पार्टासिस्ट लीग था वो। तो वेमार रिपब्लिक पहले से ही थी, साथ ही साथ कुछ और लोग आ गए जो अब पावर के लिए लड़ रहे हैं, उनका नाम है स्पार्टासिस्ट लीग। ये लोग रशिया के थियरी के ऊपर बहुत ज्यादा प्रिंसिपल के ऊपर विश्वास रखते हैं और ये लोग वेमार रिपब्लिक को पसंद नहीं करते। तो इस दौरान क्या होता है जर्मनी में, ये दो लोग आपस में भिड़ रहे हैं, ठीक है। वेमार रिपब्लिक अपने लिए लड़ रहा है कि इसे पावर मिल जाए, स्पार्टासिस्ट लीग के लोग ये लोग लड़ रहे हैं ताकि इनको पावर मिल जाए, ठीक है। तो हम लोग ऐसे बचपन में कहानी सुनते थे ना कि दो बिल्लियां किसी रोटी के लिए, ब्रेड के लिए लड़ रहे हैं, अचानक से एक बंदर आता है, वो कुछ पॉलिटिक्स करता है और सारा ब्रेड वो खा के निकल जाता है। ऐसा ही कुछ होता है जर्मनी में। सो वेमार रिपब्लिक और स्पार्टासिस लीग के लोग आपस में लड़ते रह जाते हैं पावर के लिए, इतने में हिटलर आता है, सारी पावर लेके चला जाता है, ठीक है। तो अभी पहुंचेंगे हिटलर तक, पर हाँ ओवरऑल अभी यही होने वाला है, ठीक है। तो ये पॉलिटिकली ये टेंशन चल रही थी जर्मनी में। अब इकोनॉमिकली पैसों के मामलों में क्या दिक्कत आ जाती है जर्मनी में, ये हम डिस्कस करते हैं। तो जर्मनी के ऊपर बहुत सारे फाइन्स लगा दिए जाते हैं, इतने फाइन्स कि वो बेचारे पे भी नहीं कर पा रहे होते। 1923 में क्या होता है, जर्मनी के लोग, ठीक है, मना कर देते हैं कि हम लोग पैसे दे ही नहीं रहे, ठीक है, इनके पास पैसे बचते ही नहीं है, तो ये लोग गुस्से में आके कह देते हैं कि हम लोग पैसे किसी को दे ही नहीं रहे, ठीक है, हमारे ऊपर जो फाइन लगा था ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स में, वो फाइन हम लोग पे ही नहीं कर रहे।
ये सुनते ही फ्रांस को गुस्सा आ जाता है, ठीक है। फ्रांस के लोग क्या करते हैं, गुस्से में जर्मनी के कुछ एरियाज के ऊपर कब्जा कर लेते हैं, ठीक है। अब जर्मनी को गुस्सा आ जाता है कि जब पैसे है ही नहीं तो कहां से तुम्हें पैसे दें। जर्मनी के लोग गुस्से में क्या करते हैं, पेपर करेंसी को प्रिंट करना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। जर्मनी के लोग गुस्से में क्या करते हैं, पेपर को प्रिंट करना स्टार्ट कर देते हैं। और ये हमने पहले भी डिस्कस कर रखा है, है ना। तो आप लोगों ने इकोनॉमिक्स में मेरे साथ ही पढ़ रखा है कि पेपर प्रिंट करने से गरीबी नहीं जाती, है ना। पावर्टी एज ए चैलेंज, अगर आप लोगों ने वो लेक्चर देखा है मेरा, नहीं देखा तो देख लेना, उसमें मैंने क्लियरली बता रखा है कि क्यों हम लोग पेपर को प्रिंट नहीं करते, ठीक है। तो जर्मनी के लोग यहाँ पे गलती कर देते हैं, जैसे ही ये पैसों को प्रिंट करते हैं क्या होता है, इनके करेंसी की वैल्यू गिरने लग जाती है। और एक टाइम ऐसा आता है जब महंगाई इतनी बढ़ जाती है कि लोगों को बहुत ही नॉर्मल सा सामान, मान लो ब्रेड खरीदने के लिए भी ऐसे पैसे भर के ले जाना पड़ता था, ठीक है। तो ऐसी सिचुएशन जब मार्केट में बहुत ज्यादा महंगाई बढ़ जाए, इस सिचुएशन को हम लोग कहते हैं हाइपर इन्फ्लेशन। और हाइपर इन्फ्लेशन जर्मनी में स्टार्ट हो जाता है क्योंकि इन लोगों ने बिना सोचे समझे पेपर को प्रिंट करना स्टार्ट कर दिया था, ठीक है। तो जर्मनी के लोग वैसे ही परेशान थे, ऊपर से एक और प्रॉब्लम इन्होंने खुद स्टार्ट कर दी पेपर को प्रिंट करके। ऐसे में क्या होता है, यूएसए को दया आ जाती है जर्मनी के ऊपर कि बेचारे जर्मनी के लोग फाइनेंशियली बहुत परेशान चल रहे हैं। तो यूएसए के लोग क्या करते हैं, एक प्लान बनाते हैं जर्मनी की हेल्प करने के लिए। उस प्लान को कहा जाता है डॉज प्लान, ठीक है। सो ये जो पर्सन है इनका नाम डॉज था एंड यही प्लान लेके आते हैं, तो डॉज प्लान कहा जाता है उस प्लान को। सो बेसिकली यूएसए के लोग एक प्लान लेके आते हैं जर्मनी की हेल्प करने के लिए, ठीक है। और जैसे यूएसए के लोग ये प्लान लेके आते हैं, जर्मनी में सिचुएशन थोड़ी बहुत ठीक होने लग जाती है। पर अब क्या होता है, यूएसए में प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। तो यूएसए में क्या होता है, इनका वॉल स्ट्रीट एक्सचेंज क्रैश कर जाता है, ठीक है। इनका जो स्टॉक मार्केट है अचानक से क्रैश कर जाता है, मतलब स्टॉक मार्केट में बहुत ज्यादा नुकसान आ जाता है। और क्यों आता है अचानक से नुकसान? क्योंकि वॉर का माहौल था। यूएसए के लोग अचानक से डर जाते हैं कि नुकसान होने वाला है स्टॉक मार्केट में, और सारे लोग साथ में मिलके पैसों को विड्रॉ करना स्टार्ट कर देते हैं, वापस खींचना स्टार्ट कर देते हैं। तो जैसे ही लोग पैसों को निकालना स्टार्ट करते हैं, क्या होता है, वॉल स्ट्रीट एक्सचेंज पूरा क्रैश कर जाता है। अब यूएसए की इकोनॉमी डूब गई, यूएसए के लोग ही तो जर्मनी की हेल्प कर रहे थे, तो जर्मनी की दिक्कत फिर से आ गई। और ये जो सिचुएशन है ना, वॉल स्ट्रीट एक्सचेंज क्रैश करना, अभी मे बी आपको लग रहा हो कि सिर्फ यूएसए की दिक्कत थी, ये नहीं, इसका जो इम्पैक्ट था हमारे इंडिया में भी हमें फील हुआ। टेंथ में आपको बताया भी जाएगा इसके बारे में। सो, इस सिचुएशन को ग्रेट इकोनॉमिक डिप्रेशन कहा जाता है। इस दौरान जर्मनी में सारे लोग अनएम्प्लॉयड हो जाते हैं, वो इस टाइप के कार्ड पहन के घूमते हैं, ठीक है, कि कोई भी जॉब करने को हम तैयार हैं। अक्सर लोग इतने बेरोजगार होते थे कि लोग क्रिमिनल एक्टिविटी करना स्टार्ट कर देते थे। तो ये सारी दिक्कत स्टार्ट हो जाती है जर्मनी में। साथ ही साथ क्या होता है, वेमार रिपब्लिक उस टाइम पे फ्रेजाइल होती है, ठीक है, ज्यादा पावरफुल नहीं होती वेमार रिपब्लिक। तो अलग-अलग दिक्कतें होती हैं वेमार रिपब्लिक में, जैसे कि इनके पास प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन था, ठीक है, मतलब अलग-अलग कम्युनिटी इक्वल अमाउंट में थी वेमार रिपब्लिक में, तो ये कोएलेशन के थ्रू काम करते थे और कोएलेशन ज्यादा टाइम तक चल नहीं पाता, ये लोग आपस में बहुत ज्यादा लड़ते थे। साथ ही साथ एक इनका आर्टिकल होता था, आर्टिकल 48, जिसमें कहा जाता है कि हम लोग इमरजेंसी लगा सकते हैं। तो ये लोग आर्टिकल 48 को यूज करके हमेशा जर्मनी में इमरजेंसी ही लगाते रहते थे, ठीक है। और वेमार रिपब्लिक बहुत कम टाइम के लिए रहा, उस कम टाइम में ही इन लोगों ने अपने कैबिनेट को बहुत बार चेंज कर लिया, ठीक है। तो इन सारे रीजंस की वजह से वेमार रिपब्लिक धीरे-धीरे वीक पड़ने लगती है और यहाँ पे हिटलर को मौका मिल जाता है पावर में आने का, ठीक है। फ्रेजाइल मतलब वीक। चलो जल्दी से बता दो, यहां तक सारे बच्चों को क्लियर है? अगर क्लियर है तो जल्दी जल्दी थम्स अप डाल दो। ओके, हाँ, जल्दी जल्दी थम्स अप डाल दो, फिर हम हिटलर के बारे में समझेंगे। फाइनली हिटलर की एंट्री हो गई है चैप्टर में, ठीक है। हाँ ओके, सबने थम्स अप डाल दिया है, ठीक है, बहुत ही बढ़िया। तो नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या है, हिटलर्स राइज टू पावर। तो हिटलर पता है 1889 में बॉर्न हुए थे, बहुत ही पुअर फैमिली को बिलोंग करते थे एंड आर्मी को ज्वाइन करते हैं और फिर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में पार्ट लेते हैं। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में हिटलर बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं, तो इसलिए जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जर्मनी की हार होती है तो हिटलर को बहुत बुरा लगता है, ठीक है, कि क्यों हमारी जर्मनी हार गई, ठीक है। तो उसके बाद हिटलर क्या करते हैं, बहुत गुस्से में होते हैं जब ट्रीटी ऑफ वर्सेल्स जर्मनी के ऊपर लगा दी जाती है। तो 1919 में हिटलर क्या करते हैं, एक छोटे से पार्टी को ज्वाइन करते हैं, उस पार्टी का नाम रहता है जर्मन वर्कर्स पार्टी। कुछ टाइम के बाद इस पार्टी को हिटलर ही संभालना स्टार्ट कर देते हैं और इस पार्टी का नाम बदल के रखते हैं Hitler National Socialist German Workers Party. कुछ टाइम के बाद इसी पार्टी को नाजी पार्टी लोग कहने लगते हैं, ठीक है। तो यहां नाजी पार्टी की शुरुआत होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्या होता है, 1923 में हिटलर सोचते हैं कि मैं बवेरिया के ऊपर कब्जा कर लेता हूं, ठीक है। तो बर्लिन में जाके कब्जा करने का प्लान होता है हिटलर का, पर यहाँ पे हिटलर फेल कर जाते हैं, ठीक है। बहुत अच्छे से प्लान वैन करते हैं, फेल हो जाते हैं, इनको अरेस्ट करके जेल में डाल दिया जाता है, ठीक है। काफी टाइम तक जेल में रहते हैं, उसके बाद जेल से बाहर आते हैं। हिटलर नाम सुन के आपको लगता होगा ना कि मे भी कभी हारे ही नहीं है, हर जगह जाके कब्जा कर लिया होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। तो हिटलर काफी जगह पर हार, मतलब फेलियर भी इन्होंने फेस करा, ठीक है। तो अक्सर ऐसा कहा जाता है Hitler was not born, he was made. ऐसा नहीं है कि हिटलर बॉर्न होते ही बहुत ही रूड से इंसान थे, सिचुएशंस ऐसी थी जर्मनी की कि वो उस टाइप के इंसान बन गए।
तो फेलियर इन्होंने देखा, जेल में डाल दिया जाता है, कुछ टाइम के बाद जेल के बाहर आते हैं और फिर यहाँ से हिटलर धीरे धीरे पावर में आना स्टार्ट करते हैं। ठीक है, कैसे आते हैं हिटलर पावर में, हिटलर और नाजी पार्टी के लोग? अक्सर जब हम किसी प्रॉब्लम में होते हैं ना, तो हम लोग सोच रहे होते हैं कि हमें कहीं से कोई एक सेवियर मिल जाए, ठीक है, कोई हीरो मिल जाए जो हमारे सारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर दे। ठीक है, तो जर्मनी में भी ऐसा ही था। जर्मनी के लोग इतने सारे प्रॉब्लम्स में थे कि वो लोग सोच रहे थे कि काश हमें कहीं से कोई एक ऐसा इंसान मिल जाए जो सारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर दे। और हिटलर सारे लोगों से जाके प्रॉमिसेस करता है कि तुम्हारी जो भी दिक्कत है मैं सुलझाऊंगा, जॉब नहीं है तुम्हारे पास मैं जॉब दिला दूंगा, तुम्हें बुरा लग रहा है कि जर्मनी को ह्यूमिलिएट किया जा रहा है मैं संभाल लूंगा। ठीक है, तो सबको थोड़ा भरोसा दिलाना स्टार्ट करते हैं और धीरे धीरे हिटलर पावर में आते हैं। हिटलर के बारे में एक और चीज जो आप बच्चों को पता होनी चाहिए, हिटलर ना हर एक चीज को बहुत ग्रैंड तरीके से करते थे ताकि देखने वाले लोगों को भी लगे कि कुछ अलग हो रहा है। ठीक है, तो हिटलर बहुत बड़े बड़े मीटिंग्स, रैलीज कंडक्ट करते थे जिसे देख के लोग लोगों को लगता था कि अरे वाह, कुछ बहुत ही बड़ी चीज हो रही है। तो हिटलर का जैसे सल्यूट करने का तरीका अलग होता था, नॉर्मली हम ऐसे सल्यूट करते हैं, हिटलर क्या कहते थे कि हाथ ऐसे आगे रख के सल्यूट करो, ठीक है, इस तरीके से ग्रीट किया जाता था। ठीक है, इतनी बड़ी बड़ी रैलीज कंडक्ट कराई जाती थी। ये नाजी पार्टी का झंडा है बेटा, ठीक है, रेड व्हाइट और ब्लैक कलर का, बीच में स्वास्तिक का सिंबल है। ठीक है, जब हिटलर कोई स्पीच देते थे तो इस टाइप में लोग खड़े होते थे, एकदम सीधी सीधी लाइन में। ठीक है, हमको हमको पता हालांकि हिटलर अच्छा आदमी नहीं था, पर हमें भी देख के लग रहा है कि इसमें तो कुछ बहुत ही बढ़िया चीज चल रही है, लोग इतने डिसिप्लिन में खड़े हैं, है ना। तो इस टाइप की मीटिंग हिटलर रखा करते थे। ठीक है, फिर क्या होता है, कुछ टाइम के बाद थर्टी थर्टी जनवरी 1933 हिटलर को थोड़ा और मौका मिलता है सोसाइटी में ऊपर उठने का। ठीक है, तो उस टाइम पे जो प्रेसिडेंट होते हैं, प्रेसिडेंट हिंडनबर्ग, जिनकी फोटो भी है यहाँ पे, वो चांसलरशिप ऑफर करते हैं हिटलर को। हिटलर को ऑफर करते हैं कि यार तुम चांसलर बन जाओ, और चांसलर उस टाइम पे बहुत बड़ी पोजीशन हुआ करती थी। तो धीरे धीरे हिटलर क्या करते हैं, चांसलर बनते हैं। चांसलर बनने के बाद अपने सारे दुश्मनों को एक एक करके टारगेट करना स्टार्ट करते हैं। इसी में ही एक बार उनके पार्लियामेंट में आग लगा दिया जाता है और हिटलर अपने सारे एनिमीज को फंसा देते हैं कि ये इन्होंने करा होगा। ठीक है, और नेक्स्ट अभी हम पढ़ेंगे कंसंट्रेशन कैंप्स के बारे में। हिटलर जिनसे भी नफरत करते थे उन सबको एक जगह, ठीक है, भेज के टॉर्चर किया जाता था। ये सब करना हिटलर धीरे धीरे स्टार्ट कर देते हैं। फिर 1933 की बात है, एक एक्ट निकलता है, इस एक्ट का नाम होता है एनेबलिंग एक्ट। इस एक्ट के थ्रू फाइनली कह दिया जाता है कि हिटलर आज से जर्मनी में डिक्टेटर हैं।
ठीक है। और जैसे ही वो डिक्टेटर बनते हैं, डिक्टेटर का क्या मतलब है, एक इंसान जिसके हाथ में सारी पावर है। तो जर्मनी में क्या होता है, जैसे ही हिटलर डिक्टेटर बनते हैं वो लोगों से सारे राइट्स को छीन लेते हैं, फिर वो अपनी जर्मनी में चलाना स्टार्ट कर देते हैं, टॉर्चर चेंबर्स बनाते हैं, कंसंट्रेशन कैंप्स बनाते हैं, ठीक है। तो ये बेटा कुछ एरियाज हुआ करते थे जहां पे हिटलर क्या करते थे, आ, बहुत सारे लोगों को जिनसे भी वो नफरत करते थे उनको लाते थे, लॉक करते थे, टॉर्चर करके मार देते थे उनको, ठीक है। सो ऐसा कहा जाता है कि एक कंसंट्रेशन कैंप के अंदर एक इंसान ने मतलब खुद वॉल के ऊपर ऐसे लिखा था कि if there is a god he has to beg for my forgiveness. इतना टॉर्चर किया जाता था कि एक इंसान ने टॉर्चर सेंटर के अंदर लिखा हुआ था कि अगर सही में कहीं पर कोई भगवान है तो उसे आके मेरे से माफी मांगनी चाहिए, इतना टॉर्चर किया जा रहा है मुझे। तो इस टाइप की चीजें हिटलर करना स्टार्ट कर देते हैं। नेक्स्ट हिटलर क्या करते हैं, एक इकोनॉमिस्ट को लाते हैं, हेलमर शैट इनका नाम होता है, ठीक है। एंड इस इकोनॉमिस्ट से कहते हैं कि मैंने जर्मनी में सबसे कहा था कि मैं डेवलपमेंट करूंगा, तो तुम दिमाग लगाओ और बताओ कि कैसे डेवलपमेंट करना है। तो ये जो इकोनॉमिस्ट होते हैं, बढ़िया इकोनॉमिस्ट होते हैं, जर्मनी में चीजों को चेंज करना स्टार्ट करते हैं, ठीक है। एम्प्लॉयमेंट रेट बढ़ने लग जाता है। आ, इसी दौरान, ठीक है, फोक्सवैगन जो एक बहुत ही फेमस कार की कंपनी है, है ना, ये बनाई जाती है एंड लोगों को धीरे धीरे जॉब मिलना स्टार्ट हो जाता है, ठीक है। League of Nations, League of Nations मतलब उस टाइम पे यूनाइटेड नेशंस काइंड ऑफ एक ऑर्गेनाइजेशन होता था। हिटलर लीग ऑफ नेशंस के बाहर आ जाते हैं ये कह के कि सारी कंट्रीज तो हम हमें ह्यूमिलिएट कर रही हैं, तो हम क्यों उनके ग्रुप का पार्ट रहें। लीग ऑफ नेशंस को छोड़ लेते हैं, राइनलैंड के ऊपर फिर से कब्जा कर लेते हैं, ठीक है। तो सब कुछ बढ़िया चल रहा था। इस दौरान हिटलर एक स्लोगन भी देते हैं, one people one empire one leader, कि हम सारे लोग सेम टाइप के हैं, हम सबको सेम राज्य में होना चाहिए और हम सबका एक ही लीडर होना चाहिए, और वो लीडर कौन, हिटलर, ठीक है। इस टाइप के स्लोगन देना स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। सो ये फोक्सवैगन का एक पोस्टर है जिसमें लिखा है योर फोक्सवैगन, मतलब तुम्हारी ही कंपनी है, तुम्हारी ही कार है, ठीक है। तो इस टाइप के स्लोगन्स उस टाइम पे निकाले जाते थे। अब हिटलर ना यहीं पे नहीं रुकता, हिटलर सोचता है मुझे और कब्जा करना और जर्मनी को बढ़ाना है। हालांकि जो इकोनॉमिस्ट था वो हिटलर को वार्न कर देता है कि यार रुक जाओ, ठीक है, जो तुम कर रहे हो बढ़िया है, पर ज्यादा खर्चा मत करो, अभी जर्मनी इस सिचुएशन में नहीं है कि तुम वॉर करो, हथियार के ऊपर खर्चा करना स्टार्ट कर दो, ठीक है, तो ये सब मत करो, ऐसा इकोनॉमिस्ट कहता है। अब जैसे ही हिटलर के खिलाफ कोई कुछ कहता है, हिटलर को वो अच्छा नहीं लगता, हिटलर निकाल देता है उस इकोनॉमिस्ट को, सुनता नहीं है उसकी, ठीक है। और हिटलर खूब पैसे लगाता है वॉर में, बहुत सारा खर्चा करता है, ठीक है। तो 1940 के टाइम पे हम कह सकते हैं कि ये ऐसा टाइम था जब हिटलर टॉप पर थे, सबसे ज्यादा पावरफुल थे हिटलर 1940 के दौरान।
अब यहाँ से हिटलर गलतियाँ करना स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो अब हिटलर का देखो मेन मकसद क्या था कि उन्हें रशिया के ऊपर धीरे धीरे कब्जा करना स्टार्ट करना है, ठीक है। तो आ, क्या करते हैं हिटलर, धीरे धीरे सोवियत यूनियन के ऊपर अटैक करना स्टार्ट करते हैं, रशिया के ऊपर अटैक करना स्टार्ट करते हैं 1941 में। एक गलती वो रशिया को अंडर एस्टिमेट करते हैं, रशिया के लोग बढ़िया लड़ रहे होते हैं, और दूसरी गलती हिटलर सारा ध्यान रशिया के ऊपर दे देते हैं। इतने में क्या होता है, ब्रिटिश लोग, ठीक है, ब्रिटेन के लोग जर्मनी के ऊपर अटैक करना स्टार्ट कर देते हैं। अब यहाँ पे जर्मनी वीक पड़ जाती है, रशिया से भी हार रही है, साथ ही साथ ब्रिटिशर्स ने भी अटैक कर दिया, यहाँ पे जर्मनी धीरे धीरे अब हारना स्टार्ट कर देती है, ठीक है। फाइनली क्या होता है, जर्मनी के लोग स्टालिनग्राड नाम की जगह पे बहुत बुरी तरीके से हार जाते हैं, ठीक है। तो ये हिटलर की सबसे बड़ी गलती होती है, ये वर्ल्ड वॉर टू की बात हो रही है, ठीक है। तो अब क्या होता है, वर्ल्ड वॉर टू पता है एंड कैसे होता है? अभी तो सिर्फ जर्मनी की हार हुई है ना, अभी इटली जापान वो सब भी तो थे जर्मनी के टीम में। तो इटली तो देखो वो लोग ज्यादा स्ट्रांग नहीं थे, जापान की हार कैसे होती है वो मैं आपको बताती हूँ। सो, काफी टाइम तक क्या होता है, यूएसए के लोग कहते हैं कि हमको वॉर ही नहीं करना, ठीक है। यूएसए के लोग समझ जाते हैं कि वॉर में बहुत नुकसान होता है, यूएसए के लोग कहते हैं हमको करना ही नहीं वॉर, तुम लोग लगे रहो, हम आएँगे नहीं वॉर में। अब ऐसे में क्या होता है, जापान के लोग यूएसए के ऊपर अटैक कर देते हैं। तो यूएसए का एक बेस होता है जिसको कहा जाता है पर्ल हार्बर, मिलिट्री बेस था उनका, उसके ऊपर अटैक कर देते हैं जापान के लोग। अब यहाँ पे यूएसए के लोग बुरा मान जाते हैं कि जब हमने कहा था कि हम वॉर नहीं कर रहे तो हमारे ऊपर क्यों अटैक किया गया। यूएसए के लोग बदले के चक्कर में क्या करते हैं, एटम बॉम्ब गिराते हैं हिरोशिमा और नागासाकी में। बॉम्ब का नाम रहता है लिटिल बॉय और फैट मैन, ठीक है। ये दो बॉम्ब गिराते हैं और ये बॉम्ब इतने ज्यादा डेवेस्टेटिंग होते हैं, हम लोगों ने सुन रखा है इन बॉम्ब्स के बारे में, है ना। इतना बहुत ज्यादा डैमेज होता है इस बॉम्ब के थ्रू कि जापान के लोग गिव अप कर देते हैं। यहाँ पे वर्ल्ड वॉर टू खत्म हो जाता है। सो यूएसए की जैसी एंट्री होती है वॉर में, क्या होता है, वर्ल्ड वॉर टू हमारा खत्म हो जाता है। अब वर्ल्ड वॉर टू जब खत्म होता है क्या होता है, नाजी पार्टी के लोग डर जाते हैं कि हमने इतना टॉर्चर करा लोगों को, अब लोग हमें टॉर्चर करने के लिए आएँगे। एक एक करके नाजी पार्टी के लोग सुसाइड करना स्टार्ट करते हैं, हिटलर भी सुसाइड करते हैं। और उस दौरान इंडिया के न्यूज़पेपर में ऐसे खबर आई थी कि हिटलर रिपोर्टेड डेड, ठीक है। इनफैक्ट हमारे गांधी जी को भी पता था हिटलर के बारे में, गांधी जी ने खत वत भी लिखे थे हिटलर को कि ये सब करना बंद करो, ठीक है। सो ये न्यूज आती है हमारे इंडिया में कि हिटलर रिपोर्टेड डेड, ठीक है। चलो, तो पूरी कहानी मैंने आप बच्चों को बता दी है वैसे जर्मनी में क्या-क्या चल रहा था। अब हमें ये समझना है कि हिटलर का नजरिया क्या था, ठीक है, वर्ल्ड व्यू क्या था, नाजी वर्ल्ड व्यू क्या था, क्या था, हिटलर कैसे पूरे दुनिया को देखा करते थे।
ठीक है, तो हिटलर पता है इक्वालिटी के ऊपर विश्वास नहीं रखते थे। उन्होंने जर्मनी के लोगों को दो कैटेगरी में बांट रखा था, desirable and non desirable. Desirable मतलब बढ़िया लोग जिनको जर्मनी में रहना चाहिए। तो हिटलर मानते थे कि ऐसे लोग जो कि ब्लॉन्ड हैं, मतलब गोल्डन बाल हैं, ब्लू आंखें हैं, ठीक है, वो जर्मन के आर्यंस हैं, ठीक है, उन्हें प्रोटेक्ट करके रखना है जो टॉल है, स्ट्रांग है। एंड हिटलर को जूज से बहुत ज्यादा नफरत थी, जूज एक कम्युनिटी थी तो उनसे बहुत ज्यादा नफरत थी, तो उनको पकड़ पकड़ के बहुत ज्यादा टॉर्चर करा था हिटलर ने, ठीक है। और हिटलर पता है ऐसा कहते थे कि वो साइंस के ऊपर विश्वास रखते हैं। सो, कुछ साइंटिस्ट थे जैसे कि चार्ल्स डार्विन और हर्बर्ट स्पेंसर, आप लोगों ने बायो में इनका नाम भी सुना होगा। तो इन साइंटिस्ट ने ना एक थियरी निकाली थी, ठीक है, जिसको हम कहते हैं concept of natural selection and survival of the fittest. Survival of the fittest मतलब ये साइंटिस्ट ऐसा मानते थे कि एक फॉरेस्ट में क्या होता है, जो फिटेस्ट एनिमल होता है, एक स्पीशीज का जो फिटेस्ट स्ट्रॉन्गेस्ट एनिमल होता है, उसके जिंदा रहने के चांसेस ज्यादा होते हैं, है ना। ऑब्वियस सी बात है, फॉरेस्ट में हंटिंग चलती है इतनी, एनिमल्स एक दूसरे को मार रहे होते हैं, तो जो स्ट्रॉन्गेस्ट एनिमल होता है उसके जिंदा रहने के चांसेस ज्यादा होते हैं, ऐसा ये साइंटिस्ट मानते थे। अब हिटलर ने इस कॉन्सेप्ट को कुछ ज्यादा ही सीरियसली ले लिया, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट फॉरेस्ट के लिए था, हिटलर इस चीज को इंसानों के ऊपर प्रैक्टिस करने लग जाते हैं। हिटलर कहते हैं कि जर्मनी में जो स्ट्रॉन्गेस्ट है उन्हीं को ही हम लोग जिंदा रखेंगे। तो इस दौरान पोलैंड के जो बच्चे थे उनको टॉर्चर किया जाता था। कोई बच्चा अगर आर्यन जैसा दिखता था पोलैंड में, उसे उठा के जर्मनी में ले आते थे, ठीक है। तो ये सारी चीजें हिटलर करते थे। ये एक इमेज है बेटा, एक ट्रेन की, एक कार की, जिसमें हिटलर क्या करते थे, सारे जिन लोगों को वो टॉर्चर करना चाहते थे उनको इस कार में भर के टॉर्चर चेंबर तक लेके जाते थे, ठीक है। टॉर्चर चेंबर क्या होता था, एक बिल्डिंग होती थी, उसके आसपास ऐसे वायर लगा देते थे ताकि लोग भाग ना पाए, और अंदर लोगों को मे बी पॉइजन गैस या कुछ ना कुछ करके टॉर्चर करके मार दिया जाता था। तो लोग अगर कभी भागने की कोशिश करते थे तो ऐसे वायर में फंस के वो लोग मर जाते थे, ठीक है। यहाँ पे एक इमेज है जहाँ पे क्या हो रहा है, लोगों को तो मार दिया तो उनके पर्सनल बिलोंगिंग्स ऐसे बाहर हीप में पड़े हैं, उनके जूते, जैकेट्स, ये सब ऐसे बाहर पड़े हुए हैं। और ये फोटो देखो, फोटो देख के लग रहा है ना कि बहुत ही पीसफुल सा एरिया है, ठीक है, एक रेजिडेंस वाला एरिया है, पर असली में ये फोटो टॉर्चर चेंबर की है। अंदर लोगों को टॉर्चर किया जा रहा है, बाहर से हमें देख के लग रहा है कि हाँ नॉर्मल घर में भी बना रखे हैं, ठीक है। तो ये सब होता था उस टाइम पे जर्मनी में। सो नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या है, यूथ इन नाजी जर्मनी। तो जो यंग लोग हैं उनके साथ क्या ट्रीटमेंट होती थी, ठीक है, जो आप जैसे स्कूल गोइंग बच्चे थे उनके साथ क्या होता था वो हम समझेंगे। उससे पहले अगर यहां तक क्लियर है तो सारे बच्चे जल्दी जल्दी थम्स अप डाल दो, ठीक है, जल्दी जल्दी थम्स अप जल्दी जल्दी भर दो कमेंट सेक्शन में, मुझे आइडिया लग जाए आ, कि आप लोगों को समझ आ गया है। फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं।
ओके, I understand chapter आपका ये बहुत हिस्ट्री का चैप्टर है, लेंदी चैप्टर है, है ना, तो मैं थोड़ा स्पीड उस हिसाब से बना के जा रही हूँ कि इंपॉर्टेंट पॉइंट आपका स्किप भी ना हो और आपकी एग्जाम की तैयारी भी हो जाए। चलो बढ़िया है। मैम पानी पी लो, मैम क्लास के बाद पी लेंगी पानी। ओके चलो, काफी सारे थम्स अप आ गए हैं, बहुत ही बढ़िया। <clears throat> आगे बढ़ते हैं, ठीक है, कि हिटलर ने यंग लोगों को कैसे मैनिपुलेट करना स्टार्ट करा। तो हिटलर ना स्कूल गोइंग बच्चों को ही चीजें सिखाना स्टार्ट कर देते थे कि जूस से दूर रहो, अनडिजायरेबल लोगों से दूर रहो, तुम्हें डिजायरेबल बनना है। तो इस फोटो में क्या हो रहा है, एक छोटा सा बच्चा है, उसे सिखाया जा रहा है कि देखो अगर किसी की नाक इस शेप में है तो वो शायद जू कम्युनिटी को बिलोंग करता होगा, उससे दूर रहना। छो-, सोचो छोटे छोटे बच्चों को ये सिखाया जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्या होता था, स्कूल्स में क्या होता था, अगर कोई बच्चा जूस या फिर जिप्सी कम्युनिटी को बिलोंग करता है उनको स्कूल के बाहर कर दिया जाता था। सिमिलरली टीचर्स के साथ अगर कोई टीचर जू है, जिप्सी है, तो उसको बाहर कर दिया जाता था स्कूल के। आपको इसमें दिख रहा होगा सारे बच्चे हंस रहे हैं, बाकी बच्चों को जूस को परेशान करके बुली करके बाहर भेज रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्या होता था, कुछ बच्चों को जुंग फोक नाम के ऑर्गेनाइजेशन में ज्वाइन करा दिया जाता था। नाजी यूथ ग्रुप था ये, ये बच्चों के लिए ग्रुप था। अगर किसी बच्चे की एज 14 इयर्स से कम है तो उनको इस ग्रुप में डाल दिया जाता था, ठीक है। तो 14 के इस एज में इन लोगों को वायलेंस बहुत ज्यादा सिखाया जाता था, लड़ाई झगड़ा करना, बॉक्सिंग एंकरेज किया जाता था, ताकि ये लोग बड़े होके थोड़े वायलेंट और एग्रेसिव रहें और आर्मी को ज्वाइन कर ले। थोड़े टाइम के बाद इनको लेबर सर्विस में ज्वाइन करा दिया जाता था और कुछ टाइम के बाद इनको आर्मी में डाल दिया जाता था। तो जो यंग बच्चे थे उनके साथ ये होता था उस टाइम के जर्मनी में, ठीक है। Next, the Nazi cult of motherhood. इस टॉपिक में हम क्या समझेंगे? वैसे तो देखो हिटलर कहते थे कि मेरे जर्मनी में सबसे इंपॉर्टेंट सिटीजन एक माँ है, एक मदर है, पर वो ऐसे ही कहते थे, ठीक है, वो ऐसा मानते नहीं थे सही में। तो हिटलर पता है सिर्फ उन मदर्स को अच्छा मानते थे जो जूस बच्चों को जन्म नहीं देते थे, ठीक है, जो आर्यंस के मदर्स थे उन्हीं को अच्छा मानते थे। जो जूस फैमिली में मदर्स रहते थे हिटलर को उनसे बहुत ज्यादा नफरत थी। तो अगर कोई विमेन है, मान लो उसने जूस इंसान किसी जू कम्युनिटी के लड़के से शादी कर ली, तो उस विमेन को बहुत टॉर्चर किया जाता था, उसके बाल वाल शेव कर देते थे, फेस को ब्लैक पेंट कर देते थे, एक कार्ड पहना देते थे उसे कि मैंने अपने कंट्री को धोखा दिया है, और पूरे शहर का चक्कर कटवाते थे। ये सारी चीजें करी जाती थी उस टाइम पे। इनफैक्ट पता है अगर कोई मदर है जिनका जो बच्चा है वो प्योर आर्यन है, तो उस मदर को बहुत सारे गिफ्ट्स वगैरह दिए जाते थे, ठीक है। उस उस मदर को कहा जाता था कि तुम्हें हम शॉप में डिस्काउंट देंगे, थिएटर में डिस्काउंट देंगे, रेलवे में डिस्काउंट देंगे, ठीक है। और फिर बाद में ना मेडल्स का कॉन्सेप्ट स्टार्ट हो जाता है। तो अगर एक मदर है एंड उनके पास मान लो फोर चिल्ड्रन हैं जो आर्यंस हैं, तो ऐसे में उनको एक ब्रॉन्ज क्रॉस दिया जाएगा। अगर छह प्योर बच्चे हैं हिटलर के हिसाब से तो सिल्वर दिया जाएगा। अगर आठ से ज्यादा बच्चे हैं तो गोल्ड दिया जाएगा। ये सिस्टम भी हिटलर स्टार्ट करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, हिटलर और पता है क्या करते हैं, दी आर्ट ऑफ प्रोपेगेंडा। इसका मतलब है कि हिटलर मीडिया को मैनिपुलेट करते हैं, मीडिया से बोलते हैं कि सोच समझ के डालना चीजों को न्यूज़पेपर पे, ठीक है। तो हिटलर जो है या नाजी पार्टी के लोग कभी भी किल या मर्डर शब्द को यूज नहीं करते थे। हालांकि बहुत लोगों का उन्होंने मर्डर करा, कभी भी ये शब्द यूज नहीं करे जाते थे। वो वर्ड्स यूज करते थे जैसे कि डिसइंफेक्शन, इवैक्यूएशन, यूथनेशिया, ये इन टाइप्स के वर्ड्स को यूज करके वो लोगों को टॉर्चर करते थे। इनफैक्ट अगर आप किसी टॉर्चर चेंबर में चले भी जाओ अंदर, तो अंदर आपको ऐसे देख के लगेगा कि कोई बहुत बड़ा सा बाथरूम है, आपको देख के ऐसा नहीं लगेगा कि लोगों को टॉर्चर किया जाता था। तो इस तरीके से मीडिया को मैनिपुलेट किया जाता था। मूवीज बनाई जाती थी जैसे कि इटर्नल जू, जिसमें यह दिखाया जाता था कि जूस तो बहुत ज्यादा विलन की तरह होते हैं, ठीक है, बुरे लोग होते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें इस टाइप के पोस्टर बनाए जाते थे कि जूस बहुत ज्यादा ग्रीडी लोग होते हैं, ठीक है, जैसे ये इंसान पूरा गोल्ड के बैग के ऊपर बैठा हुआ है फिर भी उसका पेट नहीं भरा, इस टाइप के इमेजेस बना के जूस को परेशान किया जाता था। लास्ट टॉपिक हमारा, जिसके बाद आप बच्चों का ये चैप्टर फिनिश हो जाएगा, how did the common people react to Nazism. जो आम लोग थे उनका क्या रिएक्शन रहा Nazism की ओर, ठीक है। तो देखो ज्यादातर लोगों ने ना हिटलर के खिलाफ बोला नहीं, इसका एक कारण था डर। उनको डर था कि आज ये जूस के साथ कर रहे हैं, कल को अगर हमने इनके खिलाफ कुछ कहा हमको पकड़ के टॉर्चर करेंगे। तो ज्यादातर लोग कुछ कहते नहीं थे, ठीक है, ज्यादातर लोग सह लेते थे कि चलो जो हो रहा है होने दो, हमारे साथ तो नहीं हो रहा ना, बढ़िया है। और कुछ लोग सीरियसली हिटलर के ऊपर विश्वास करते थे। हिटलर ना बहुत ही एक स्ट्रॉन्ग, बहुत ही एक इन्फ्लुएंशियल स्पीकर थे, ठीक है। तो कुछ लोग सही में हिटलर के ऊपर विश्वास रखते थे कि ये आदमी ही जर्मनी में कुछ कर सकता है। तो इन सारे रीजंस की वजह से बाकी लोगों ने ज्यादा बोला नहीं हिटलर के खिलाफ जब हिटलर ये सब करते थे, ठीक है। तो ये एक पोएम है, आप लोगों की बुक्स में भी होगी, इसे आप रीड करोगे तो आपको आइडिया लगेगा कि लोग कितना चुप रहते थे उस टाइम पे। तो मैं थोड़ा सा पढ़ रही हूँ इस पोएम को। First they came for communist, well I was not a communist so I said nothing. तो इसमें कहा जा रहा है कि वो कम्युनिस्ट को पकड़ने आए हिटलर और नाजी पार्टी के लोग, पर मैं कम्युनिस्ट कैटेगरी में नहीं आता तो मैंने कुछ नहीं कहा, मैं चुपचाप देखता गया। फिर वो सोशल डेमोक्रेट्स के लिए आए, मैं सोशल डेमोक्रेट भी नहीं था तो मैं चुप रहा, आई डिड नथिंग. तो इस टाइप के पोएम्स लिखे गए थे ये बताने के लिए कि हाँ हमने उस टाइम पे कुछ नहीं करा जो कि गलत था, ठीक है। पर जैसे ही हिटलर की डेथ होती है, ऑल ओवर द वर्ल्ड लोगों को पता लगने लग जाता है कि हिटलर ने क्या क्या करा, और हम इस पूरे इंसिडेंट को होलोकॉस्ट कहते हैं, ठीक है। ये जो इंसिडेंट्स है जिसमें इतने सारे लोगों को टॉर्चर करके मारा जाता था, इसको हम होलोकॉस्ट कहते हैं, ठीक है। और उस टाइम पे आपने सोचा होगा कि जो जूज हैं उनके दिमाग में क्या चलता होगा जब उनको पकड़ के टॉर्चर चेंबर में ले जाते थे, जब उनको टॉर्चर करते थे, तो उनके दिमाग में क्या चलता होगा। तो जूस पता है क्या सोचते थे कि चलो कोई नहीं, हमें टॉर्चर किया जा रहा है, पर जब ये सब खत्म होगा हम चाहते हैं कि पूरी दुनिया को पता लगे हिटलर ने क्या करा। तो जब इनको टॉर्चर किया जाता था, ये लोग जैसे मैंने बताया दीवार के ऊपर कुछ कुछ लिख दिया, ठीक है। एक ऐसे एक मिल्क कैन था जिसके अंदर हमें बहुत सारे लोगों के छुपे हुए लेटर्स मिले, जिसमें इन्होंने इन डिटेल बता रखा है कि इनके साथ क्या-क्या टॉर्चर हुआ। तो उस टाइम पे जूस ने एक मकसद बना लिया था कि चलो ठीक है, हम फंस गए, कोई हमारी मदद करने के लिए नहीं आ रहा, पर when this all ends, जब ये सब खत्म होगा, हम चाहते हैं कि पूरी दुनिया को पता लगे कि हमने क्या-क्या सहा है, ठीक है। उस दौरान जैसे डेनमार्क के लोग पता है क्या करते थे, सीक्रेटली अपने बोट को भेजा करते थे जर्मनी में जूस को रेस्क्यू करने के लिए। तो ये सारी चीजें उस दौरान जर्मनी में हुआ करती थी। So this brings us to the end of our chapter. आप बच्चों का चैप्टर एंड हो गया है। एक और बात सुन लो, ये आपके Triumph Batch का सीरीज चल रहा है जहां पे हम आप बच्चों को नाइन्थ के सारे सिलेबस को वन गो में फिनिश करा रहे हैं। यूट्यूब पर तो आप इस क्लास को देख ही रहे हो, साथ ही साथ आप हमारे डाउटनट के ऐप पर भी देख सकते हो। देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, उस लिंक के ऊपर टैप करो एंड आपको यही क्लास हमारे डाउटनट के ऐप पर दिख जाएगी। ऐप पर देखने के अपने फायदे हैं, जैसे आपको होमवर्क क्वेश्चन देंगे हम, लेक्चर slides प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, Chapter-wise Tests होगा और साथ ही साथ ऐड की टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, जैसा हमें यूट्यूब में लेना पड़ता है, है ना। सो वो टेंशन आपको लेने की जरूरत नहीं है। कमेंट सेक्शन में भी आपको लिंक दिख रहा होगा, सो उस लिंक के ऊपर क्लिक करो। अगर आपके पास डाउटनट का ऐप है तो डायरेक्टली खुल जाएगा, अगर ऐप नहीं है तो पहले डाउनलोड कर लो ऐप को, ठीक है, उसके बाद इस लिंक के ऊपर टैप करो, डायरेक्टली ये क्लास खुल जाएगी। ओके, चलो, सो अब कन्फेटी टाइम हिस्ट्री का, ठीक है, जिस चैप्टर से I think हमारे क्लास नाइन के बच्चे सबसे ज्यादा डरते हैं, वो चैप्टर हमने बहुत ही स्मूथली फिनिश कर लिया है। कुछ भी नहीं था इस चैप्टर में, है ना, सुपर इंटरेस्टिंग था एंड I hope आप बच्चों को सब कुछ समझ आया है। चलो तो आज हम इतना ही करते हैं, बाकी मिलते हैं अपने फ्यूचर लेक्चर्स में। Bye bye, take care and thank.